Good morning. How are you? Myself Pankaj Maurya, your science teacher. Today we are going to start the first chapter of your biology. So let's begin. चलिए देखते हैं, ये जो आपका साइंस है Class-9 में, यहाँ पे जो साइंस है वो थ्री, थ्री पार्ट में डिवाइड है, ठीक है। जिसमें से पहला है आपका, पहला है बायोलॉजी, ठीक है, बायोलॉजी, केमिस्ट्री, ठीक है, और इसके बाद है फिजिक्स, और क्या है फिजिक्स, बायोलॉजी, केमिस्ट्री, फिजिक्स, ठीक है। हम लोग सब पढ़ेंगे, लेकिन पहले स्टार्ट करते हैं बायोलॉजी से, ठीक है। अब देखिए बायोलॉजी क्या है, यहाँ पे दो टर्म आते हैं, बायो प्लस लॉजी, ठीक है। बायोलॉजी, बायोलॉजी मीन्स क्या होता है, बायो मीन्स होता है लिविंग ऑर्गेनिज्म, ठीक है ना, living org, organism, living organism, ठीक है। और लॉजी मीन्स ये मतलब जिसमें हम इसका स्टडी करते हैं, ठीक है। कुल मिला के कहने का मतलब ये है कि the branch of science which deal with the study of living organism that is known as biology, ठीक है, उसे हम क्या कहते हैं, बायोलॉजी। अब देखिए अरिस्ट-, अरिस्टोटल, ठीक है, अरस्तु, इनको हिंदी में अरस्तु कहते हैं, एक ग्रीक नाम है, ठीक है। ये अरस्तु, ठीक है, ये एक ग्रीक फिलोसॉफर थे जिन्होंने कि सबसे पहले, अ, ढेर सारे एनिमल्स और प्लांट्स का एक सिस्टमेटिक ढंग से, अ, क्लासिफिकेशन किया और उसका अध्ययन किया, इसलिए इनको कहा जाता है father of, father of biology, ठीक है। हालांकि जब आप आगे जाएंगे तो वहाँ पे आपका जो बायोलॉजी है उसके दो और मतलब वो दो भागों में डिवाइडेड हो जाएगा, जिसमें पहला होगा जूलॉजी, ठीक है, और दूसरा होगा बॉटनी, जूलॉजी बॉटनी, ठीक है। जूलॉजी में हम क्या करते हैं, जूलॉजी में हम करते हैं, देखिए जू, जू मीन्स क्या होता है, जू का नाम आप लोगों ने सुना होगा ना, चिड़ियाघर, वहाँ पे क्या कर, क्या रहते हैं, वहाँ पे, वहाँ पे कई प्रकार के जीव जंतु रहते हैं ना, जानवर। तो इसी प्रकार जू मतलब होता है पशु, ठीक है, एनिमल्स, ठीक है। और लॉजी मतलब जिनमें हम एनिमल्स मतलब केवल एनिमल्स का स्टडी करते हैं, उसको क्या कहते हैं, उसको कहते हैं जूलॉजी। और दूसरा है बॉटनी, बॉटनी मतलब जिसमें हम प्लांट का, जिसमें हम प्लांट का स्टडी करते हैं, ठीक है, उसे क्या कहते हैं, बॉटनी। देखिए जूलॉजी के फादर कौन हैं, जूलॉजी के फादर अरिस्टोटल ही हैं या फिर अरस्तु ही हैं, ठीक है, इसके फादर अरिस्टोटल या अरस्तु ही हैं और इसके जो है थियोफ्रेस्टस, ठीक है, थियोफ्रेस्टस। इन्होंने क्या किया था, इन्होंने सबसे पहले इन्होंने केवल प्लांट को क्लासीफाई किया था और प्लांट के बारे में सबसे पहले क्लासीफाइड जो नॉलेज है इन्होंने दिया था, इसलिए इनको बॉटनी का फादर कहा जाता है। ठीक है, तो चलिए हम लोग आपका जो पहला चैप्टर है उसको स्टार्ट करते हैं। ठीक है, तो आपका देखिए पहला चैप्टर क्या है। ठीक है, आपका जो पहला चैप्टर है वो है इम्प्रूवमेंट in food resource. ठीक है, इम्प्रूवमेंट्स in food resource. हालांकि अगर देखा जाए तो ये टोटली ये जो पेपर है बॉटनी में आएगा, बॉटनी का है, क्या कहते हैं इसको, इकोनॉमी इकोनॉमिकल बॉटनी या फिर से एग्रीकल्चर का भी ले सकते हैं। ठीक है, तो देखिए इस चैप्टर का केवल आप मतलब समझ लीजिए, बाकी हम आपको आगे बताएंगे। इम्प्रूवमेंट्स in food resource ये क्या होता है? हाँ, food resource means होता है, पहले देखिए food resource, food resource और इम्प्रूवमेंट। इम्प्रूवमेंट होता है मतलब सुधार। ठीक है, अगर कोई कमी है तो अगर हम उसको सुधार कर ले रहे हैं तो उसको हम कहते हैं इम्प्रूवमेंट, इम्प्रूवमेंट। ठीक है, और food resource मतलब हमारी फूड के जो भी रिसोर्स हैं, जहाँ से हमको फूड ऑब्टेन होता है, जहाँ से हमको फूड प्राप्त होता है, उसे हम food resource कहते हैं। ठीक है, तो क्या है देखिए, आज से लगभग मतलब जब देश आज़ाद हुआ उस समय देश की जनसंख्या लगभग एक करोड़ के आसपास थी। ठीक है, और खेती के लिए ज़मीन भी बहुत थी, लेकिन उस समय जो उत्पादन था इतना कम था कि हमको गेहूं अमेरिका से मंगाना पड़ता पड़ता था, हमारे पास खाने को कुछ नहीं था। ठीक है, तो इस इसको देखते हुए हमारे सरकार ने मतलब कुछ ऐसे बदलाव लाए और फिर इसके बाद कुछ ऐसी क्रांतियां हुई जिसके फलस्वरूप आज देखिए देश की आबादी एक सौ पैंतीस करोड़ है, फिर भी हम अभी हाल में ही भारत सरकार ने 135 लाख टन गेहूं अफगानिस्तान को निर्यात करने के लिए सोचा है। तो बताइए, अब एक सौ मतलब 135 करोड़ देश की जनसंख्या भी है, ठीक है, इसके बाद इतना ज़्यादा निर्यात भी कर रहे हैं, तो क्यों? यह यही यही कारण है कि हमारे जो मतलब food resource थे, हमारी से जो फसलें थी उनके उत्पादन में उनके उत्पादन में सुधार लाया गया, जिसके फलस्वरूप आज इतनी बड़ी मात्रा में इनका उत्पादन हो रहा है। ठीक है, तो इस पूरे चैप्टर में हम यही पढ़ेंगे कि जो जो फूड के रिसोर्स हैं, ठीक है, अब देखिए फूड के रिसोर्स केवल अनाज ही नहीं है, दालें भी हैं, दूध भी हैं, मीट मांस हैं, ये सब है ना। तो इनके प्रोडक्शन में सुधार लाया गया, कैसे हुआ, क्या हुआ, इस पूरे चैप्टर में हम इसी के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है।